हेलो दोस्तों, Saabu ki kitchen में आपका स्वागत है। मैं सोच रही थी सौंफ साफ़ कर लेती हूँ फटाफट। हेलो दोस्तों तो मैंने सौंफ को इधर साफ़ कर लिया है। तो अब मैं इसको कर देती हूँ साइड, क्योंकि हम जो रेसिपी बनाने जा रहे हैं उसमें सौंफ डालना बहुत ज़रूरी होता है और सौंफ से अच्छा सा फ्लेवर भी आता है। तो इधर मैंने ले लिए हैं बन करेला 250 ग्राम मैंने बन करेला लिए हैं। हमारे इन्हें यहाँ पर बन करेला बोला जाता है और कहीं-कहीं इन्हें ककोड़ा भी बोलते हैं। पर ककोड़ा क्या है, थोड़े बड़े वाले होते हैं और बन करेला क्या है, थोड़े छोटे वाले होते हैं। तो ये बन करेला है और इनके ऊपर जो कांटे कांटे होते हैं ना, कांटे कांटे, तो वो दानेदार कांटे इन पे ज़्यादा होते हैं। तो इधर मैंने यहाँ पर ले ली है चने की दाल, क्योंकि आज हम बनाने जा रहे हैं special recipe. यहाँ पे ले ली है सौंफ और अदरक लहसुन का पेस्ट, जो कि मैंने पीसा नहीं है, मैंने इसे महीन अच्छे से खल्लड़ में पी कूट लिया है। और यहाँ पर तीन से चार बड़ी प्याज लिए हैं, इनको पतला और बारीक काटा हुआ है। तो देखिए एक बन करेला में से आप देख पा रहे हैं इस पर बहुत कांटे कांटे हैं एकदम, यानी चुभने वाले नहीं है, सॉफ्ट वाले। तो यहाँ पर मैंने ले ली है एक कढ़ाई नॉन स्टिक की और इधर ले लिया है सरसों का तेल, एक छोटा चमचा, गैस को कर लिया है ऑन। तो सबसे पहले डाल देंगे हम अपनी सौंफ इसमें। हमें इसमें जीरा मेथी कुछ नहीं डालना है, सौंफ डालनी है। देखिए सौंफ को चटक गई है। अब इसमें डाल देंगे हम प्याज। तो प्याज को हल्का सा भुनने देंगे यहाँ पर, और प्याज भुनने के बाद में हम इसमें डाल देंगे अपना जो हमने पेस्ट बनाया है, यानी अदरक और लहसुन का पेस्ट, क्योंकि इनको भी हमें साथ में ही पकाना है। और अदरक और लहसुन के पेस्ट से क्या है, ये बहुत ही अच्छी सब्जी क्या है बनकर रेडी होती है, इसका टेस्ट एकदम बढ़ जाता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यहाँ पर एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब इसको हम इसमें अच्छे से यहाँ पर चला देंगे। तो इसको थोड़ा सा हम यहाँ पर मसाले को अच्छे से भुनने देंगे। और इस ये क्या है जो सीज़न चल रहा है अब, इस सीज़न में ये बन करेला आने चालू होते हैं। और ये सब्ज़ी क्या है सीज़न में ही खाई जाती है ज़्यादातर, क्योंकि बीच में तो मिलती नहीं ना मौसम में और किसी मौसम में ये। तो देखिए तेल ऊपर आ गया है, मसाला अच्छे से भून चुका है, आप भी देख पा रहे हैं भाई खुशबू बहुत अच्छी आ रही है इसमें। तो अब मैं डालूँगी यहाँ पर सबसे पहले चने की दाल। और चने की दाल को मैंने रात में भिगोने डाल दिया था। अगर आपको याद ना रहे या नहीं डालनी है या डालनी है और भिगोई नहीं है आपने, तो आप दो से तीन घंटे में थोड़ा सा गर्म पानी करके इस दाल को भिगो सकते हैं और बहुत जल्दी फूल जाती है। अब डाल देंगे इसमें हम अपने बन करेला, यानी जिन्हें ककोड़ा भी बोल देते हैं। तो चलिए इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और बहुत जल्दी बन जाती है। सुबह की भागम भाग में चार से पाँच मिनट में बनकर ये सब्ज़ी रेडी हो जाती है। और मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कटोरी पानी।
एक कटोरी पानी हमने इसलिए डाला है यहाँ पर क्योंकि ककोड़ा तो आपके जो बन करेला हैं ये तो भाप में ही पक जाते हैं, पर जो हमने चने की दाल डाली है उसको पकने में थोड़ा सा पानी लगेगा, तो इसलिए हमने इसमें एक कटोरी पानी डाला है। अब इसको थोड़ा सा आधा ढकेंगे, यानी थोड़ा सा उगड़ा हुआ ढकना है चार से पाँच मिनट के लिए। तो देखिए चार से पाँच मिनट हो गई हैं और मैं अपने रूम में से आ गई हूँ, तो देख लेते हैं। और मैंने इसे एक दो बार बीच में चला दिया था, आप भी ज़रूर चला लीजिएगा। और ये सब्ज़ी है ना, बच्चे भी बड़े प्यार से खा लेते हैं क्योंकि ये कड़वी बिल्कुल नहीं लगती है। इनका नाम करेला ज़रूर है पर ये कड़वे नहीं लगते हैं। तो देखिए भाई, हमारी जो है ये सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। मैं आपको दिखा रही, बड़ी ही सॉफ्ट हो गई है एकदम। और यहाँ पर और दाल भी अच्छे से पक चुकी है, यानी दाल हमारी गल गई है अच्छे से। तो अब यहीं पर हम इसको थोड़ा सा चलाने के बाद में कर देंगे गैस को बंद। अब कर लेते हैं हम अपनी यहाँ पर प्लेटिंग। मैंने गैस को बंद कर दिया है। मैं आपको चला कर दिखा रही हूँ क्योंकि बहुत अच्छी तरीके से हमारी सब्ज़ी क्या है ये बनकर रेडी हो गई है। और आप शाम को डिनर में, सुबह लंच लंच के लिए भी कर सकते हैं और चाय नाश्ते के साथ भी इसको पूड़ी, पराठा या फिर इसको चावल के साथ भी खा सकते हैं क्योंकि इसमें चना दाल डली है ना, तो बड़ी ही मस्त लगती है राइस के साथ। तो ये तो कर लेते हैं यहाँ पर प्लेटिंग। तो देखिए प्लेटिंग हो गई है रेडी हमारी यहाँ पर। क्यों लग रही है ना बढ़िया। आप भी एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और एक बार आप अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, हमें भी तो पता चलेगी ना आपको कि ये रेसिपी कैसी लगी।